हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, that's that's strange our kids blank space watch TV serials, यानी कि यह हैरानी वाली बात है जो हमारे बच्चे टीवी सीरियल्स तो नहीं देख रहे हैं, नहीं देख रहे हैं तभी हैरानी वाली बात होगी, यानी कि इसमें क्या हो जाएगा, do not watch TV serials, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तभी तो हैरानी वाली बात होगी ना जो हमारे बच्चे टीवी सीरियल्स नहीं देखते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है they blank space here next week, they dash here next week, यानी कि अगले वीक की बात की जा रही है, यानी कि फ्यूचर की बात की जा रही है, तो हेड कम होगा नहीं, केम भी नहीं होगा, कमिंग भी नहीं होगा, तो इसका एक ही ऑप्शन बचता है will come, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, they will come here next week, यानी कि वे लोग अगले वीक यहाँ आएंगे। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन कह रहा है Marsha is reading a novel, Marsha is reading a novel, तो इसको इसका बेस्ट पैसिव वॉइस क्या होगा, इसमें चेंज करना है। तो ध्यान देंगे दोस्तों, Marsha is reading a novel, तो इसमें अ नॉवेल क्या है, ऑब्जेक्ट है। ठीक है दोस्तों, रीडिंग क्या है, ये वर्ब है, मेन वर्ब, और इज क्या है, ये हेल्पिंग वर्ब है, और मार्शा क्या है, ये सब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्ट में चले आएगा। ठीक है दोस्तों, तो और एक चीज़ ध्यान रखेंगे, जो रीडिंग यानी कि अगर एक्टिव वॉइस में we four रहेगा तो पैसिव वॉइस में वर्ब से पहले क्या जुड़ जाएगा, बीइंग जुड़ जाएगा। क्या जुड़ जाएगा दोस्तों, बीइंग। तो ध्यान देंगे इसमें तो बीइंग है नहीं, इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है, तो एक ही ऑप्शन बचता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि a novel is being read by Marsha, यानी कि अ नोवेल जो है ऑब्जेक्ट पहले आ जाएगा अ नोवेल, उसके बाद अ नोवेल के हिसाब से ही क्या होगा, सब्जेक्ट होगा, यानी कि is ही हो जाएगा अ नोवेल is, और we four है तो उससे पहले बीइंग यूज हो जाएगा, उसके बाद वर्ब थ्री तो रीड का रीड ही होता है। ठीक है दोस्तों, तो a novel is being read, और उसके बाद लास्ट में जो सब्जेक्ट है उससे पहले बाई जोड़ के सब्जेक्ट को दे देंगे, यानी कि ऑब्जेक्ट के रूप में, यानी कि बाई मार्शा। तो a novel is being read by Marsha. तो दोस्तों इसको आप जरूर ध्यान रखेंगे, और ये भी ध्यान रखेंगे जो अगर एक्टिव वॉइस में we four आए तो पैसिव वॉइस में उसका क्या हो जाएगा, वर्ब से पहले क्या हो जाएगा, बीइंग जुड़ जाएगा। क्या जुड़ जाएगा दोस्तों, बीइंग। ठीक है दोस्तों, तो आपको हो सकता है उसी टाइप का ऑप्शन दे जिसमें तीन ऑप्शन में बीइंग न जुड़ा रहे और एक ऑप्शन में बीइंग जुड़ा रहे, तो आप डायरेक्टली उसको टिक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है drivers dash drive over the speed limit, यानी कि ड्राइवरों को स्पीड लिमिट से ज़्यादा ड्राइव कर, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो ड्राइवरों को स्पीड लिमिट से ज़्यादा में ड्राइव नहीं करना चाहिए, यानी कि मस्ट नोट। क्या हो जाएगा दोस्तों? मस्ट नोट, यानी कि चाहिए तो होगा नहीं, कर सकता है ये नहीं, ये भी नहीं होगा। मस्ट यानी कि ज़रूर करना चाहिए नहीं होगा, यानी कि मस्ट नोट हो जाएगा, यानी कि ड्राइवरों को जो है वो स्पीड लिमिट से ज़्यादा में ड्राइव नहीं करना चाहिए। तो इसके इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन कह रहा है what do you want, what do you want she asked him, what do you want she asked him. तो इसको सही इनडायरेक्ट नरेशन में बदलना है, इनडायरेक्ट नरेशन में। तो इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि she asked him what he wanted, यानी कि she asked him what do you want, तो इसका क्या हो जाएगा? चेंज हो गया what he sorry what he wanted, यानी कि व्हाट डू यू वांट से क्या हो गया? व्हाट ही वांटेड हो गया, इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, you must start now, you must start now, you will miss the bus, यानी कि तुम्हें अभी ही शुरू कर देनी चाहिए, तुम बस छोड़ सकते हो, यानी कि तुम यू मिस कर सकते हो बस को। तो इसका choose the correct combination of sentence, इसका जो सेंटेंस का कॉम्बिनेशन है वो कौन सा सही होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अनलेस यू स्टार्ट नाउ, अगर आप अभी शुरू नहीं करते हैं you will miss the bus, तो आप बस मिस कर जाएंगे, यानी कि आपकी बस छूट जाएगी। तो इसके लिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है the doctor suggested dash take a vacation, the doctor suggested dash dash take a vacation, तो the doctor suggested the patient take a vacation, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि the doctor suggested the patient take a vacation, यानी कि डॉक्टर ने सजेस्ट किया पेशेंट को क्या लेने के लिए, वेकेशन, यानी कि एक लंबी छुट्टी लेने के लिए क्या किया, पेशेंट को सजेस्ट किया, यानी कि सलाह दिया। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है चूज द करेक्ट सेंटेंस, यानी कि इसमें से करेक्ट सेंटेंस कौन है। तो फर्स्ट सेंटेंस है I have a homework to do, I have a homework to do, तो यहाँ पे जो आई जुड़ा है तो आई हैव अ होमवर्क नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अगला है I have homework to do, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि I have homework to do, यानी कि होमवर्क से पहले आ यूज नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है when Sita dash back we will discuss the problem, यानी कि वी विल हम लोग प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे कब, व्हेन सीता, जब सीता बैक यानी कि लौटती है, जब सीता लौटती है तब हम लोग क्या करेंगे, प्रॉब्लम का डिस्कस, प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे, यानी कि जो भी परेशानी है, प्रॉब्लम है, उसको डिस्कस करेंगे, उस पर बातचीत करेंगे। कब? व्हेन सीता कम्स बैक, यानी कि जब सीता लौट जाती है उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, प्रॉब्लम पर को डिस्कस करेंगे, यानी कि <coughs> इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कम्स। तो विल कम नहीं होगा क्योंकि जब सीता लौटेगी तब हम लोग ये करेंगे, वो नहीं होगा, केम भी नहीं होगा, ठीक है दोस्तों, और हैज़ कम भी नहीं होगा, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, dash he come with us, dash he come with us, ठीक है दोस्तों, तो डैश ही, ही क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट है तो डू का यूज़ नहीं होगा क्योंकि प्लूरल के साथ होता है, हैव का भी यूज़ नहीं होगा, ठीक है दोस्तों, तो चाहे तो विल का होगा या फिर इसका होगा। तो क्या वह हमारे साथ आएगी, क्या वह हमारे साथ आएगी, तो अगर इस का यूज़ होता तो यहाँ पे कमिंग होना चाहिए था, यहाँ पे कम के जगह क्या होना चाहिए था, कमिंग होना चाहिए था, तो इसका भी यूज़ नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि will, will he come with us, क्या हुआ हमारे साथ आएगी, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ जो आपको ये समझ में आ रहा होगा, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं में से आपका क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन है चूज द करेक्ट सेंटेंस, यानी कि सही सेंटेंस को यहाँ पे चूज करना है, चुनना है। फर्स्ट क्वेश्चन है I wish were I young again, I wish were I young again. अगला, अगला है I wish was I young again, I wish I were young again, I wish I was young again, ठीक है दोस्तों। तो जहाँ पे भी सपोज करने वाली बात आए, यानी कि सपोजिशनल सेंस आए जहाँ पे, तो वहाँ आई के साथ वर का यूज़ होता है, यानी कि वियर का यूज़ होता है, डब्ल्यू ई आर ई। तो आई विश वियर आई, तो यानी कि आई से पहले वियर का यूज़ नहीं होगा, यहाँ पे आई से पहले वियर का यूज़ किया गया है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। वॉज का तो यूज़ होगा नहीं क्योंकि सपोज किया गया है, ठीक है दोस्तों। और I wish I were young again, तो ये ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही हो जाएगा। फिर आई विश आई वॉज, तो वॉज का यूज़ तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ सपोजिशनल सेंस है जो मैं आशा करता हूँ जो मैं दोबारा क्या हो जाऊँ, यंग हो जाऊँ, यानी कि जवान हो जाऊँ, तो ये आशा करता है, यानी कि सपोज कर रहा है, सपोजिशनल सेंस है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों I wish I were young again, यानी कि आई के बाद क्या यूज़ हो जाएगा, वियर यूज़ होगा, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है have you seen dash Taj Mahal, तो हम लोग जानते हैं जो ताजमहल में जो है वो द आर्टिकल का यूज़ होता है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी कि have you seen the Taj Mahal, have you seen the Taj Mahal. अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन कर रहा है the great scholar and poet dash died, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों द यानी ग्रेट स्कॉलर ये है और पोएट, उससे पहले द आर्टिकल का यूज़ हो रहा है, ठीक है, तो एक ही आर्टिकल का यूज़ हो रहा है, पोएट से पहले आर्टिकल का यूज़ नहीं हो रहा है। तो ऐसा ज-, जब भी सेंटेंस आए दोस्तों तो इसको एक ही आदमी मानेंगे, यानी कि वो जो है एक ही आदमी जो है वही ग्रेट स्कॉलर भी है और पोएट भी, यानी कि एक ही आदमी है, ठीक है दोस्तों। अगर यहाँ पोएट से पहले आप पोएट लगा हुआ रहता तो क्या हो जाता, दो आदमी रहता तो यहाँ क्या होता, प्लूरल होता है। लेकिन the great scholar and poet यानी कि एक ही आदमी है तो क्या होगा, यहाँ पे सिंगुलर होगा, तो हैव तो होगा नहीं, ठीक है दोस्तों, आर तो होगा नहीं, ठीक है दोस्तों। तो क्या हो जाएगा, the great scholar and poet has died, क्या हो जाएगा, हैज़ डाइड, क्योंकि यहाँ वी थ्री है तो उससे पहले क्या हो जाएगा, हैज़ हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन भी आपके आने का चांस बनता है आपके एग्जाम में, ठीक है दोस्तों। तो इसको आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। जो यहाँ पे ग्रेट स्कॉलर है, यहाँ पे पोएट है, इससे पहले द का यूज़ किया गया, आर्टिकल का यूज़ किया गया, लेकिन इससे पहले नहीं किया गया, इसका मतलब एक ही आदमी है, यानी कि आर्टिकल का यूज़ अगर एक बार किया गया तो एक ही आदमी, अगर इससे पहले भी किया जाता तो दो आदमी हो जाता और आगे भी क्या होता, प्लूरल होता, तो वहाँ पे क्या हो जाता, हैव हो जाता है। लेकिन यहाँ पे एक ही जगह आर्टिकल का यूज़ किया गया है, इसलिए क्या हो जाएगा, हैज़ हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। <clears throat> आगे है John dash in the hospital for two weeks, क्या दिया हुआ है, फॉर टू वीक्स, यानी कि फोर सिंस का यूज कब होता है, जब हम लोग परफेक्ट में रहते हैं, यानी कि John has been lying, John has been lying in hospital for two weeks, यानी कि जॉन जो है दो हफ्ते से हॉस्पिटल में पड़ा हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो यानी कि जॉन जो है दो हफ्ते से हॉस्पिटल में पड़ा हुआ है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, क्योंकि लाइज तो होगा नहीं, इज लाइंग तो होगा नहीं, क्योंकि फोर ये सब में यूज़ नहीं होता है, लाइट भी नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो एक ही ऑप्शन बचता है, हैज़ बीन लाइंग। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है choose the correct sentence, choose the correct sentence, यानी कि इसमें जो है सही सेंटेंस को आपको चूज करना है। पहला है she is the girl whose name is Ravi, Ravi, she is the girl whom name, तो होम तो यूज होगा नहीं। She is the girl who name is, ये भी तो यूज नहीं होगा। She is the girl that name is Ravi, तो ये भी नहीं होगा। तो इसका सही आंसर हो जाता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि she is the girl whom name is Ravi, यानी कि यह वही लड़की है जिसका नाम क्या है, रावी है, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। आगे क्वेश्चन है the house was painted by Tom, the house was painted by Tom, तो बाय टॉम है, बाय के बाद यहाँ टॉम जो है वो सब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट के रूप में यूज़ किया गया, इसका मतलब इस ये क्या है, ये पैसिव वॉइस में है, इसको आपको एक्टिव वॉइस में चेंज करना है। तो बाय टॉम तो ये शुरू में आ जाएगा टॉम, उसके बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, Tom, Tom was painting the house, अगर ये होता पेंटिंग द हाउस तो यहाँ पे बीइंग जुड़ा हुआ रहता, ये तो है होगा नहीं। टॉम इज पेंटिंग तो वी फोर तो होगा नहीं, क्योंकि वी फोर के बदले यहाँ पे बीइंग जोड़ना चाहिए था। टॉम पेंट्स द हाउस, तो ध्यान देंगे पेंट्स ये तो प्रेजेंट में आया था, लेकिन यहाँ तो वॉज है यानी कि पास्ट में है, तो ये भी नहीं होगा। इसका मतलब हो जाएगा टॉम पेंटेड द हाउस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों, टॉम पेंटेड द house, यानी कि इसका हो जाएगा टॉम पेंटेड द हाउस, क्योंकि ये पास्ट में है और यहाँ पे भी पास्ट में है, ठीक है दोस्तों, और बाकी सब नहीं होगा। तो इसको आप ज़रूर ध्यान रखेंगे दोस्तों, ऐसे कोई भी क्वेश्चन घुमा के थोड़ा सा दे दिया जाता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन कर रहा है I dash speak Spanish, I dash speak Spanish. तो आई के साथ हमेशा क्या यूज़ होता है दोस्तों, प्लूरल का यूज़ होता है, ठीक है दोस्तों। तो डज नॉट तो होगा नहीं, सिंगुलर है। <clears throat> आगे होगा चाहे तो हैव नॉट, डू नॉट और हैड नॉट। तो यानी कि I speak dash speak Spanish, यानी कि मैं स्पेनिश जो है वो नहीं बोल पाता हूँ, यानी कि क्या हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, यानी कि I do not speak Spanish. I have not तो नहीं होगा और हैड नॉट भी नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर सी, यानी कि I do not speak Spanish, यानी कि मैं स्पेनिश नहीं बोल पाता हूँ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, either of the two, either of the two जब भी ऐसा रहे तो इसको हम लोग हमेशा सिंगुलर मानेंगे। क्या मानेंगे, singular. I either of the two dash acceptable, तो इसका ऑप्शन है इज, आर, हैव, हैज. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि either of the two is acceptable, यानी कि दो में से कोई एक ही एक्सेप्टेबल है, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इज। तो ऐसे आइदर ऑफ द टू ये सब जहाँ पे भी रहे उसके आगे हम लोग हमेशा सिंगुलर का ही यूज़ करेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अ लॉट ऑफ एनर्जी, वैसे ही यहाँ पे है अ लॉट ऑफ एनर्जी, तो यहाँ पे भी हमेशा सिंगुलर का यूज़ करेंगे। A lot of energy dash wasted on finding the treasure, तो इसमें भी किसका यूज़ करेंगे, सिंगुलर का। अ लॉट ऑफ एनर्जी है तो इसका भी सिंगुलर का यूज़ करेंगे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वॉज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वॉज हो जाएगा, यानी कि a lot of energy was wasted, was wasted on finding the treasure, तो वॉज हो जाएगा। वी आर तो होगा नहीं क्योंकि ये प्लूरल है, ठीक है दोस्तों। कैन तो होगा नहीं, कैन के बाद क्या आता है, वर्ब वन आता है, यहाँ वेस्टेड है, और विल, विल के बाद भी वी वन का यूज़ होता है, यहाँ पे भी वी थ्री है, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों a lot of energy was wasted on finding the treasure, option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, those who work in the same department, those who work in the same department are dash. तो कॉलेज तो नहीं बोला जाता है, फ्रेंड्स भी नहीं, बैचमेट्स भी नहीं, क्या बोला जाता है दोस्तों, कलीग्स बोला जाता है। जो एक ही डिपार्टमेंट में काम करते हैं उसको क्या कहा जाता है, कलीग्स कहा जाता है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, I am dash my bed, I am dash my bed, यानी कि मैं अपना बेड सही कर रहा हूँ या फिर बना रहा हूँ, तो I have, I am to make तो होगा नहीं, उसके बाद मेक नहीं होगा, हैड भी नहीं होगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि इससे पहले ही हेल्पिंग वर्ब आ चुका है। तो I have, I am making my bed, यानी कि मैं अपना बेड बना रहा हूँ या मैं अपना बेड सही कर रहा हूँ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है listen Radha dash the sitar. तो सुन, हम किसी को बोलेंगे सुनो, तो इसका मतलब वो कोई भी चीज़ प्रेजेंट में हो रही होगी तभी तो बोलेंगे। तो विल तो नहीं होगा, फ्यूचर में नहीं, हेड भी नहीं होगा, पास्ट में भी नहीं, तो राधा, राधा सिंगुलर है तो आर भी नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी कि Radha, listen Radha is playing the sitar, सुनो राधा सितार बजा रही है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, choose the correctly spelled word, जो इसमें सही स्पेल्ड वर्ड है उसको चूज करना है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें ध्यान देंगे तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि C O M M I T T E E, यानी कमिटी का यही स्पेलिंग सही होता है, C O M M I T T E E, ठीक है दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है the man was dash by a dog, the man was dash by a dog. तो ध्यान रखिए दोस्तों बाई अ डॉग यानी कि बाई आ गया, इसका मतलब ये पैसिव वॉइस में है, तो इसमें क्या यूज होगा, तो हम लोग जानते हैं पैसिव वॉइस में क्या यूज होता है, वी थ्री का यूज होता है। तो बीट तो होगा नहीं, बीट वी थ्री नहीं है, हैज तो हैड तो हैड बीट ने तो होगा नहीं क्योंकि वॉज है, फिर यहाँ हैड नहीं हो सकता है क्योंकि दो हेल्पिंग वर्ब एक साथ, और यहाँ हैड बीट तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ हेल्पिंग वर्ब है, यहाँ पे भी हेल्पिंग वर्ब नहीं होगा। तो लास्ट ऑप्शन बचता है, एक ही ऑप्शन बचता है, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बीटन, यानी कि the man was beaten by a dog. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि the man was beaten by a dog. तो ध्यान देंगे दोस्तों, आप बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आप ऑप्शंस को एलिमिनेट करके यानी कि हटा करके आप सही आंसर तक पहुंच सक-, पहुंच सकते हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो आपको अगर किसी चीज़ की थ्योरी रूल पता नहीं हो तो आप ऐसे भी उसको कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है लुक डैश द पेंटिंग, तो क्या हो जाएगा, लुक एट दिस पेंटिंग, यानी कि लुक एट दिस पेंटिंग, यानी कि इस पेंटिंग की तरफ देखो या इस पेंटिंग को देखो, एट दिस पेंटिंग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ही डैश वीडियो गेम्स, यानी कि ही डैश वीडियो गेम्स, वह वीडियो गेम्स क्या होगा, खेल रहा है, यानी कि he is playing video games, यानी कि वह वीडियो गेम्स क्या कर रहा है, खेल रहा है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है I bought these books dash auction, यानी कि मैंने ये सभी किताबें क्या की, ऑक्शन से, नीलामी से खरीदी, यानी कि इसका क्या हो जाएगा, फॉर तो नहीं होगा, एट भी नहीं होगा, एट ऑक्शन ऑफ ऑक्शन नहीं होगा, फ्रॉम, यानी कि मैंने ये सभी किताबें जो है ऑक्शन से यानी कि नीलामी से खरीदी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फ्रॉम। अगला क्वेश्चन है दोस्तों when the sun is shining, जब सूरज चमक रही है, we usually dash for swimming, यानी कि हम लोग जाते हैं कहाँ, गो फॉर स्विमिंग, यानी कि हम लोग जो है तैरने के लिए जाते हैं। जब क्या होती है, सूरज चमकती है, खूब चमकती है, तब हम लोग कहाँ जाते हैं, तैरने के लिए जाते हैं। तो टू गो नहीं होगा, गोइंग भी नहीं होगा और वेंट भी नहीं होगा। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गो फॉर स्विमिंग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, Radha asked Ravi where his father was. Radha asked Ravi where his father was. तो choose the correct direct narration, direct narration, यानी कि इसका जो है डायरेक्ट नरेशन क्या हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि Radha said to Ravi. Radha asked Ravi, तो यहाँ क्या हो जाएगा, Radha said to Ravi, Radha said to Ravi. तो इसका डायरेक्ट क्या हो जाएगा, वेयर हिज फादर वाज, तो क्या हो जाएगा, वेयर इज योर फादर, ये डायरेक्ट हो गया, वेयर इज योर फादर, यानी कि इसमें इनडायरेक्टली बोला जाता है, इसमें डायरेक्टली बोला है where is your father. Radha said to Ravi, Radha ने रवि से कहा तुम्हारा पापा, तुम्हारे पापा कहाँ हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, Patna is situated dash the bank of the Ganga. Patna जो है गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, यानी कि स्थित है, तो क्या हो जाएगा, on the bank of the Ganga. On the यानी कि ऑन द का यूज किया जाता है, ठीक है, on the bank, at the bank होता नहीं, ऑफ द बैंक नहीं होता, टू द बैंक नहीं होता है, क्या हो जाता है, on the bank of the Ganga, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, John Donne is a dash poet. John Donne is a dash poet, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि <clears throat> मेटाफिजिकल पोएट। कैसा पोएट है दोस्तों जॉन डॉन, तो ये मेटाफिजिकल पोएट है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the line in hearts at peace under a English under an English heaven is taken from dash. Choose the correct option. Ode to Autumn, the Soldier, Song of Myself, Fire Hymn. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि द सोल्जर्स, ये जो लिया गया है the line in the in heart at peace under English heaven, ठीक है, तो ये द सोल्जर से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Macbeth and Julius Caesar Caesar are written by, यानी कि मैकबेथ और जूलियस सीजर जो है ये किसके द्वारा लिखा गया है, जॉनसन के द्वारा, गोल्ड स्मिथ के द्वारा, शेक्सपियर के द्वारा या शेरिडन के द्वारा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये जो लिखा गया है वो शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा, शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया मैकबेथ और जूलियस सीजर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, English used since AD fifteen hundred, fifteen hundred is called, तो यानी कि फिफ्टीन हंड्रेड से जो, अ, क्या बोलते हैं English यूज़ किया जाता है तो उसको क्या कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मॉडर्न English कहा जाता है दोस्तों। क्या कहा जाता है, मॉडर्न English, यानी कि पंद्रह सौ एडी से, यानी कि पंद्रह सौ ईस्वी से जो यूज़ किया जा रहा है English, उसको क्या कहा जाता है, मॉडर्न English कहा जाता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों।
अगला है our forefathers did not invent machinery because choose the correct options, यानी कि हमारे जो है पूर्वज जो है, हमारे दादा परदादा ये लोग या आज से पहले के लोग, ठीक है, वे लोग मशीनरी का इन्वेंट नहीं किए, क्योंकि क्यों नहीं किए? They know knew we would become slaves, वे जानते थे हम लोग गुलाम हो जाएंगे। They knew we would be happy, हम वो लोग जानते थे हम लोग खुश हो जाएंगे। They did not like to see us comfortable, वे लोग हमें आराम में देखना नहीं चाहते थे। They were jealous of us, यानी कि वे लोग हम, हम लोगों से जलते थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि they knew we would become slaves, यानी कि वे लोग जानते थे जो हम लोग जो है मशीन का क्या हो जाएंगे, गुलाम हो जाएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं करना, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the great vowel shift took place during dash, the great vowel shift took place during, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मिडिल English. क्या हो जाएगा दोस्तों? मिडिल English, इसी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों थर्टी सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, the line the line and the nightingale is dumb is taken from, the line and the nightingale is dumb is taken from, यानी कि and the nightingale is dumb ये किस लाइन, किसके लाइन से लिया गया है, मतलब किस या फायर हैम से लिया गया है, और टू ऑटम से लिया गया है, now the leaves are falling fast से लिया गया है, या sweetest love I do not go इससे लिया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ऑड टू ऑटम से लिया गया। ये जो लिया गया and the nightingale is dumb, ये लाइन जो है वो किससे लिया गया है, ऑड टू ऑटम से लिया गया है दोस्तों। तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, and and as we walk we make the pledge that we shall dash, choose the correct option. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये आपके बुक से दिया गया है फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी कि always march ahead, always march ahead. तो ऐसे भी देख सकते हैं एंड एज वी वॉक, तो वॉक से रिलेटेड कौन सा हो जाएगा, ऑलवेज बी सेटिस्फाइड नहीं होगा, ऑलवेज हेट पीपल नहीं होगा, ऑलवेज फाइट नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। प्लेस से भी रिलेटेड है, तो इसमें देख के आप पहचान सकते हैं जो क्या होगा आगे, ऑलवेज मार्च अहेड। तो आपको जो बताया गया जो आप एलिमिनेट करके भी ऑप्शंस को इग्नोर करके भी, एलिमिनेट हटा करके भी आप सही आंसर तक पहुंच सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिबल्स सेबीज हॉबी वॉज कलेक्टिंग डैश, यानी कि सेबी का जो है वो हॉबी क्या था, क्या कलेक्ट करने का, क्या जमा करने का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गॉड्स को जमा करने का, गॉड्स, ठीक है दोस्तों, यानी कि लौकी कद्दू को जमा करने का क्या था, उसको हॉबी था, शौक था। <clears throat> अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the line hoping to cease not till death is taken from, ये जो लाइन है hoping to cease not till death, तो ये किससे लिया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। किससे लिया गया दोस्तों? सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से लिया गया। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है, the sentence after all there is something in Hinduism Hinduism that has kept it alive up till now is taken from, यानी कि ये जो लाइन है after all there is something in Hinduism that has kept it alive up till now, तो ये किससे लिया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर से लिया गया। किससे लिया गया दोस्तों? Indian Indian civilization and culture, जिसके राइटर कौन है? महात्मा गांधी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Savitri is written by, Savitri is written by, यानी कि सावित्री किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि औरबिंदो घोष। किसके द्वारा लिखा गया है? औरबिंदो घोष। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसको अभी आप जरूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Bertrand Russell was awarded Nobel Prize in literature in the year, यानी कि बर्ट्रेंड रसल को ध्यान रखना है किसमें अवार्ड नोबेल प्राइज दिया गया है, लिटरेचर में, यानी कि साहित्य में दिया गया है, ध्यान रखना है दोस्तों, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो बर्ट्रेंड रसल को यानी कि बी रसल को जो है वो लिटरेचर में नोबेल प्राइज प्राइज दिया गया था, लेकिन उसको कब दिया गया था नोबेल प्राइज? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1950 में, 1950 में उसको नोबेल प्राइज दिया गया, ठीक है दोस्तों। तो इसको आप जरूर ध्यान रखेंगे, जो बर्ट्रेंड रसेल को लिटरेचर के फील्ड में नोबेल प्राइज मिली थी 1950 में। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the Waste Land, the Waste Land has been composed by, ये जो है द वेस्ट लैंड ये किसके द्वारा कंपोज किया गया, किसके द्वारा लिखा गया? T S Eliot, W H Auden, S T Coleridge और जॉन डॉन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि टी एस इलियट के द्वारा जो है द वेस्ट लैंड को कंपोज किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, doctor Radha Krishna Krishnan never lost his faith in the, यानी कि डॉक्टर राधा कृष्ण जो है वो कभी भी अपना विश्वास नहीं खोए, किसमें? एसेंशियल वेल्थ में, यानी कि धन में, एसेंशियल ह्यूमैनिटी ऑफ मैन यानी कि इंसानियत में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इंसानियत में, एसेंशियल ह्यूमैनिटी ऑफ मैन, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा तो 45 का बी नंबर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, new varieties of English that have emerged in different parts of the world is called, यानी कि English का न्यू वेराइटी जो दुनिया के अलग अलग हिस्सों में इमर्ज हुआ है, उगा है, ठीक है दोस्तों, तो इसका उदय हुआ है, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उसको सेकंड लैंग्वेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? सेकंड लैंग्वेज के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, English language is dash than Sanskrit and Persian. तो हम लोग जानते हैं English लैंग्वेज जो है वो संस्कृत और पर्शियन से क्या है, काफ़ी यंगर है, यानी कि काफ़ी नया है उसके उसके कंपैरिजन में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यंगर। क्या हो जाएगा दोस्तों? यंगर हो जाएगा, ठीक है। ओल्डर तो होगा नहीं और क्लासिकल तो होगा नहीं, ठीक है दोस्तों, क्योंकि यहाँ देन का यूज़ किया गया तो क्या होगा, यंगर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 48 नंबर क्वेश्चन है, Walter de la Mare makes us aware of the, Walter de la Mare जो है वो हमें किस बात के लिए अवेयर कर रहा है, सावधान कर रहा है, जागरूक कर रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, यानी कि inhuman conditions of modern life, inhuman conditions of modern modern life, इसी पे क्या कर रहा है वो हमें जागरूक कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, Walter de la Mare was born in the year, यानी कि किस साल में वॉल्टर डिलामियर का जन्म हुआ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1873 में। कब हुआ था दोस्तों? 1873 में। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वॉल्टर डिलामियर का 1873 में जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ideas that have helped mankind, ideas that have helped mankind is written by, यानी कि ideas that have helped mankind ये किसके द्वारा लिखा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बर्ट्रेंड रसेल, यानी कि बी रसल के द्वारा इसको लिखा गया है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे 25 ऑब्जेक्टिव्स को कवर कर, सॉरी 50 ऑब्जेक्टिव्स को कवर कर चुके हैं, वो भी एक्सप्लेनेशन के साथ। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो, हमारी ये मेहनत अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों तक भी पहुंचाएं, ताकि आपके दोस्तों को भी इससे फ़ायदा मिले, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के साथ समझाने की कोशिश की है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी ही वीडियो डेली मिलती रहे। तो चलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।